हेलो माय फ्रेंड्स, मैं पायल और आपका स्वागत है CookwithPayal में। और आज हम बनाएंगे Basan pista roll. बिल्कुल आप लोगों को ये पाँच दिनों का त्यौहार बहुत ही मुबारक हो और आप लोग अपने फेस्टिवल को खूब अच्छे से एंजॉय करें। और आज मैं आपके साथ लेकर आई हूँ diwali special sweet recipe Besan pista roll. बिल्कुल घर पे रखे हुए सामान से आप ये बढ़िया मिठाई बना सकते हैं और बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही यम्मी लगता है खाने में। कैसे बनाएंगे चलिए फटाफट से इसकी रेसिपी देख लेते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं, फर्स्ट टाइम वॉच कर रहे हैं तो इसे बिल्कुल सब्सक्राइब करिए और पास ही में बेल आइकन को भी प्रेस करिए। तो चलिए सिंपल ingredients से बनाते हैं हमारी टेस्टी रेसिपी। तो फ्रेंड्स, इस मिठाई को बनाने के लिए सबसे पहले हम डाल लेंगे अपने पैन में आधा कप देसी ghee. और ghee से फ्लेवर कोई भी मिठाई हो दुगना हो जाता है उसका फ्लेवर। और इसमें हम डालेंगे डेढ़ कप बेसन और बेसन को हमें बिल्कुल धीमे आंच पे भुनना है। बिल्कुल सिंपल ingredients से बनकर रेडी होने वाली है ये मेरी हमारी मिठाई। और बिल्कुल आप तीज त्योहारों पे या कोई भी फंक्शन हो आप फटाफट से ये बनाकर रेडी कर सकते हैं। बिल्कुल घर पे ही आपके सारे सामान अवेलेबल होते हैं। डेढ़ कप मैंने डाल दिया है बेसन और इसको हम अच्छे से भुनेंगे। शुरू में आपको ये थोड़ा सा ड्राई अप लगेगा, पर जैसे जैसे हमारा ये बेसन भुनकर रेडी होगा वैसे वैसे ये ghee रिलीज़ करता रहेगा और ये काफ़ी बिल्कुल गीला सा लगने लगेगा आपको। तो अभी आपको देखिए बेसन हमारा ड्राई लग रहा है, पर धीरे धीरे ये ghee रिलीज़ करेगा। बेसन को आपको बिल्कुल धीमे आंच पे भुनना है काफ़ी अच्छे से। अगर बेसन आपका कच्चा रह जाता है तो आपके मुंह में चिपकता है और ये कच्चा कच्चा सा फ्लेवर आता है, आपके दांत में चिपकता है ये। इसलिए बेसन को काफ़ी अच्छे से भुनना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप बेसन से कोई भी मिठाई बना रहे हैं तो बेसन के लड्डू भी मैंने आप लोगों से बिल्कुल शेयर किया हुआ है और मेरे चैनल पे बहुत सारी मिठाइयों की रेसिपी है, तो आप प्लेलिस्ट में sweet डिश पर जाकर क्लिक करिए और वहाँ पे आपको मेरी सारी sweet रेसिपीज़ देखने को मिल जाएंगी। और इस फेस्टिवल आप ज़रूर कुछ न कुछ घर पर मीठा बनाकर रेडी करिए और अपने हाथ से जब मीठा बनाते हैं ना तो बहुत ही एक फेस्टिवल का आनंद आता है और बहुत ही खुशी भी मिलती है। तो देखिए काफ़ी गीला हो गया है हमारा बेसन भुनते भुनते। मैंने आपसे अभी कहा ही था कि ये भुनते भुनते काफ़ी गीला हो जाएगा और देखिए इस समय ये काफ़ी गीला हो और बेसन ने अपना कलर भी काफ़ी हद तक चेंज कर दिया है।
तो अगर आपको लग रहा है कि ये थोड़ा सा इसमें घी कम है तो आप एक या दो चम्मच घी इसमें ऐड कर सकते हैं। अब इसमें हम हाफ़ कप इसमें milk powder ऐड करेंगे। milk powder से इस जो sweet है उसका टेस्ट काफ़ी इन्हेंस होके आ जाता है, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही डिलीशियस लगने लगती है ये हमारी sweet. और बिल्कुल बाज़ार वाली जो हमारी मिठाइयाँ होती हैं उसका टेस्ट आ जाता है। तो बेसन हमारा काफ़ी अच्छे से भुन चुका है, कलर भी इसने चेंज कर दिया है। और इस समय जब ये हमारा बेसन बिल्कुल लिक्विड हो जाएगा उसी समय हम इसमें milk powder ऐड करेंगे। milk powder आपको शुरू में ऐड नहीं करना है। बेसन जब हमारा अच्छे से भुन कर रेडी हो जाएगा उसी के बाद ही आपको milk powder ऐड करना है। इस बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा क्योंकि milk powder बहुत ही जल्दी से पैन में चिपकने लगता है और एकदम रेड सा कलर होने लगता है। और बिल्कुल अगर आप पहले ऐड कर देंगे तो फिर आपका बेसन अच्छे से भुन नहीं पाएगा और वो कच्चा कच्चा सा फ्लेवर आपकी sweet में आएगा। तो बेसन को काफ़ी अच्छे से भुनना बहुत ही ज़रूरी है। और आप देख रहे हैं कि मुझे बेसन भुनते हुए काफ़ी टाइम हो गया है और अब इस समय ये लिक्विड भी हो चुका है और इसने कलर भी थोड़ा-थोड़ा सा चेंज कर लिया है। तो बिल्कुल आपको इसी तरीके से बेसन को रेडी करना है। बेसन एक बार अच्छे से भुन जाए उसके बाद आप इसमें milk powder ऐड करिएगा। और इसमें आप अपने मनचाहा फ्लेवर और टेस्ट इसमें डाल सकते हैं। आप चाहें तो थोड़ा सा केसर को थोड़ा सा ल्यूकवार्म मिल्क या वाटर में भिगो दें और उसके बाद उसमें ऐड कर दें, उससे भी कलर बहुत ही अच्छा आता है आपके sweet का। पर बेसन में अपना ही एक कलर होता है तो एक्स्ट्रा कोई भी कलर आपको ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहें तो इसमें elechi powder डाल दें या फिर कोई भी अलग सा टेस्ट जो आपको पसंद हो वो इसमें ऐड कर सकते हैं। तो देखिए बेसन हमारा काफ़ी अच्छे से भुनकर रेडी हो रहा है। और जब आपका बेसन इस तरीके से कलर चेंज कर दे तो उसके बाद आप इसमें milk powder ऐड कर दीजिए। थोड़ा सा मैं इसमें घी डाल रही हूँ क्योंकि मुझे थोड़ा सा घी इसमें कम लग रहा है और milk powder डालने के बाद थोड़ा सा घी आप ऐड कर देंगे ना तो वो भी काफ़ी अच्छे से भुन जाएगा। और देखिए दो से चार मिनट तक आपको अगेन इसे भुनना है अपने milk powder को भी अपने बेसन के साथ। बिल्कुल मैश कर लीजिए आप स्पैचुला की हेल्प से और ये बिल्कुल इतनी बढ़िया कंसिस्टेंसी में आ जाएगा। देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में। इसमें अलग से अब कोई भी घी या कोई भी चीज़ एक्स्ट्रा ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही एकदम स्मूथ पेस्ट हमारा बिल्कुल जैसे रेडी हो गया है ये।
अब हम इसमें डालेंगे अपने ड्राई फ्रूट्स। इसमें मैं डालूँगी पिस्ता और बादाम, क्योंकि हम पिस्ता और बादाम रोल बना रहे हैं। तो बिल्कुल आप इसमें पिस्ते को बारीक बारीक सा काट लीजिए और उसके बाद इसमें ऐड कर दीजिए। साथ ही में बादाम आप लच्छे लच्छे से काट लीजिए और उसको भी ऐड कर दीजिए। आप चाहें तो काजू भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और अब हम इसे रख देंगे ठंडा होने पर के लिए। और बिल्कुल जब ये काफ़ी अच्छे से ठंडा हो जाएगा, लगभग 90% ये जब ठंडा हो जाएगा, उसी के बाद हम इसमें चीनी ऐड करना है। गरम बेसन में बिल्कुल भी आप चीनी ऐड मत करिएगा, नहीं तो ये आपकी जो मीठी मीठा है ना वो बिल्कुल भी ठीक से बनकर रेडी नहीं हो पाएगा। तो देखिए ये काफ़ी अच्छे से ठंडा हो चुका है। अब इसमें हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग शुगर ऐड कर लेंगे, जितना भी आपको मीठा या कम मीठा खाना है उस हिसाब से आप इसमें sweet ऐड कर सकते हैं। आप चाहें तो बूरा या फिर आ, कोई भी sweet आइटम, जैसे आप मिश्री का भी पाउडर इसमें ऐड कर सकते हैं अगर आप डाइट कॉन्शियस हैं तो। साथ में इसमें मैंने थोड़ा सा फ्लेवर elechi powder का डाला है और अब इसे हम हाथ से काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, और ये काफ़ी अच्छे से डो की कंसिस्टेंसी में आ जाएगा आपका ये मिश्रण। और हाथ से काफ़ी अच्छे से आप मैश कर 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 आप अपने चीनी और बेसन को काफ़ी अच्छे से मिला लीजिए। तो बेसन चीनी में अक्सर थोड़े से डल्ले जैसे पड़ जाते हैं पाउडर शुगर में, अगर आपने उसे पीस के रखा हुआ है पहले से तो उसको बिल्कुल हाथ से आप मैश कर लीजिएगा और उसके बाद इसका डो जैसा रेडी कर लीजिएगा। तो ये काफ़ी अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसको हम रोल के जैसे बना लेंगे। इस तरीके से आपको सिलेंडर शेप में इसको बना लेना है और ये हमारे Basan roll बिल्कुल रेडी हो गए हैं। इसी तरीके से हम अपने सारे रोल बनाकर रेडी कर लेंगे। बहुत ही झटपट से बनकर रेडी होने वाली है और बहुत ही डिलीशियस भी। घर पे रखे हुए सामान से आप सिंपल मिठाई बना सकते हैं। ऊपर से मैंने इसमें चांदी का वर्क और पिस्ता से गार्निश कर दिया है और ये देखने में बहुत ही डिलीशियस लग रहा है। बिल्कुल बाहर वाली मिठाई से बिल्कुल आपका ये मिठाई बहुत ही हेल्दी और बहुत ही हाइजीनिक वे में रेडी हुआ है। तो बिल्कुल घर पर आप इस फेस्टिवल, इस दिवाली ज़रूर बनाकर ट्राई करिए अपनी HOMEMADESWEETS बिल्कुल बिल्कुल हेल्दी वे में। और उम्मीद है फ्रेंड्स आप लोगों को मेरी ये Basan pista roll ज़रूर पसंद आएगी अगर आप लोग इसे ट्राई करते हैं तो। चलिए फ्रेंड्स फिर मिलूंगी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ और बिल्कुल कोई नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thanks for watching my video. Bye my friends and happy festival.